दालचीनी खाने के फायदे और खूबी। वैसे तो भारत में मिलने वाली हर मसाला किसी दवा के कम नहीं। ना सब सब खाने से इस्तेमाल किया जाता है, बल्कि इसके कई गुण भी हैं। इसमें एक मसाला है दालचीनी, जो हर भारतीय को रसोई में पाया जाता है जो किसी दवा से कम नहीं है। जी, दालचीनी में कई ऐसे गुण हैं जिसे जानकर आप चौंक जाएँगे। इसे खाने से नहीं आप स्वस्थ रहेंगे बल्कि बहुत सारी बीमारियों का इलाज भी किया जा सकता है। दालचीनी खाने के फायदे, दालचीनी के औषधीय उपयोग, दालचीनी और शहद अगर दालचीनी में शहद मिलाकर खाने से काफ़ी फ़ायदा मिलता है। इसे नियमित सेवन करने से दिल की बीमारी दूर हो जाती है। साथ ही यह हार्ट अटैक जैसी खतरे को भी दूर करता है। अगर दालचीनी शहद के साथ गर्म पानी में मिलाकर पिया जाए तो इसका फ़ायदा दुगना हो जाता है, मोटापा कम कर सकते हैं। दालचीनी, सौंफ, मेथी दानों एक चम्मच बराबर मात्रा में लेकर सुबह वक्त उबालकर गिलास पानी जब आधा गिलास रहे तब छान कर पानी को पीने से डायबिटीज़ में बहुत ही गुणकारी होता है। डायबिटीज़ को नियंत्रण करती है दालचीनी के और कई फायदे हैं। दालचीनी के फायदे, दालचीनी विकार के लिए शानदार दवा है, पाचन विकार के लिए शानदार दवा है। दालचीनी जुकाम के लिए रामबाण है, स्त्री रोग में बहुत असरकारक है दालचीनी। खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए घर घर में उपयोगी रहती है दालचीनी। दालचीनी के कुछ अन्य शानदार लाभ जो शायद आप नहीं जानते होंगे। पाचन विकार के लिए शानदार दवा है दालचीनी। जुकाम के लिए रामबाण, स्त्री रोग में बहुत असरकारक है दालचीनी। खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए घर घर में उपयोग होती है दालचीनी। दालचीनी के कुछ अन्य शानदार लाभ जो शायद आप नहीं जानते होंगे। दालचीनी हमेशा हरा भरा तथा छोटी झाड़ियों जैसा होता है। उनमें तने की छाल चुनकर सुखाई जाती है। उनका आकार का कवेलू जैसा गोलाकार, जाड़ा, मुलायम तथा भूरे लाल रंग का होता है। दालचीनी के पेड़ हमेशा सुगंध आती है। उसका उपयोग मसालों और दवा के रूप में किया जाता है। इनका तेल भी निकाला जा सकता है। दालचीनी के पेड़ के पत्तों का उपयोग खाने के मसाले में तरह किया जाता है। इन्हें तेज पत्ता भी कहा जाता है। पाचन विकार के लिए एक शानदार दवा। पाचन विकार में सुधार लाने के लिए जठर संबंधी विकारों के लिए इन चार अलग अलग तरीकों से दालचीनी का उपयोग कर सकते हैं। अपच, पेट दर्द, सीने का जलन महसूस होने पर आप दालचीनी, सौंठ, जीरा, इलायची सम मात्रा में लेकर पीस ले। इसे पाउडर को इस पाउडर को गर्म पानी के साथ लिया जाता है। दालचीनी, काली मिर्च पाउडर, शहद मिलाकर भोजन के बाद लेने से पेट की परेशानी नहीं होती। मचलना, जी मचलना, उल्टी, दस्त रोकने के लिए दालचीनी का पानी लिया जाता है। कब्ज़ और गैस समस्या को कम करने के लिए दालचीनी के पत्तों के चूर्ण का काढ़ा बनाकर लिया जाता है। दालचीनी जुकाम के लिए रामबाण। चुटकी भर दालचीनी पाउडर पानी में उबालकर किसी उसी चुटकी में काली मिर्च पाउडर शहद में डालकर लेने से सर्दी, जुकाम, गले की सूजन, मलेरिया कम हो जाता है। स्त्री रोग में बहुत असरकारक है दालचीनी। गर्भाशय के विकार, गैनोरिया दालचीनी के उपयोग किया जाता है। प्रसव के बाद एक महीने तक दालचीनी का टुकड़ा चबाने से गर्भधारण को टाला जा सकता है। दालचीनी से माता के स्तन का दूध बढ़ता है, गर्भाशय का संकुचन होना होता है। खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए घर घर पर उपयोगी होती है दालचीनी। दालचीनी के पत्ते, छाल का उपयोग केक, मिठाई खाने का बनाने के स्वाद बढ़ा, बढ़ाया जाता है। दालचीनी का तेल इत्र, मिठाइयों और पेय में उपयोग किया जाता है। दालचीनी में कुछ अन्य शानदार लाभ जो शायद आप नहीं जानते होंगे। वीर्य वृद्धि के लिए दालचीनी पाउडर सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ लें। ठंड की वजह से सिर दर्द को दालचीनी के पानी के साथ पीसकर सिर पर लगाएँ। मुँह की दुर्गंध, दांत की दवा में दालचीनी का उपयोग किया जाता है। मुहासे कम करने के लिए दालचीनी का चूर्ण नींबू के रस के साथ मिलाकर चेहरे पर लगाएँ। खसरा निवारक के तौर पर दालचीनी का उपयोग किया जाता है। दालचीनी के घटक पदार्थ protein, carbohydrate, phosphorus, sodium, potassium, thiamine, riboflavin, niacin, vitamin A और सी। दालचीनी स्वाद में तीखी मीठी होती है। दालचीनी उष्ण, दीपन, पाचन, मूत्रल, कफनाशक, स्तंभक गुणों से भरपूर मात्रा में पाई जाती है। मन की बेचैनी कम करती है, यकृत का कार्य में सुधार लाती है, स्मरण शक्ति बढ़ाती है। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।